जब भी बच्चों के Tiffin लंच बॉक्स पैक करने का टाइम आता है ना तो हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ऐसा क्या दे बच्चों को जो कि हेल्दी भी हो, टेस्टी भी हो और बच्चे फटाफट फिनिश करके आ जाए। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही हेल्दी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि बहुत ही आसानी से झटपट बन के रेडी हो जाएगा। तो स्वागत है बुलबुल किचन में, बिना देर के चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए चाहिए हमें एक बड़ा सा मिक्सिंग बॉल, उसमें मैं डाल रही हूँ एक कटोरी सूजी। नाप अपने हिसाब से आप जिससे भी नाप सकते हैं, कोई भी चलेगा सूजी, मोटा पतला जो भी हो आपके पास। उसमें डाल देते हैं एक कटोरी दही। दही भी आपके पास जो भी उपलब्ध हो, ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, घर का जमा हो या बाज़ार का हो। तो इस तरह से दही डालने के बाद इसे मिक्स कर देते हैं। थोड़ा सा दही उसमें लगा हुआ तो मैंने पानी डाल के उसे घोल के डाल दिया है। तो बस अभी इससे ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो इस तरह से मिला के इसको ना 10 से 15 मिनट के लिए ढक के रख देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। तो चलिए इसे रख देते हैं। तो 10 से 15 मिनट बाद ये देखिए सूजी हमारा फूल चुका है। तो अब इसमें डालूँगी मैं ढेर सारा सब्जी। तो मैंने गाजर को इस तरह से घिस लिया है। तो ये देखिए, आप चाहे तो कट करके भी डाल सकते हैं। प्याज को मैंने बारीक काट लिया है, एक बड़ा सा प्याज लिया है। तो थोड़ा सा प्याज गाजर बचा के रख रही हूँ। और शिमला मिर्च को मैंने बहुत ही बारीक कट करके रखा हुआ है। अगर शिमला मिर्च ना हो तो आप पत्ता गोभी डाल सकते हैं। अब इसमें हरी मिर्च डाल देते हैं, धनिया पत्ता। धनिया पत्ता आप जितना डाल सकते हैं उतना डालिए, मेरे पास इतना ही था। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ कड़ी पत्ता, ये ऑप्शनल है, अगर है तो डालिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। तो कड़ी पत्ता को क्या करना है, इस तरह से कट करके डाल देते हैं। इसका टेस्ट थोड़ा अच्छा आता है, तो अगर आपके पास है तो ज़रूर डालें, क्योंकि इन सब चीज़ों में ना कड़ी पत्ता का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो मुझे तो बहुत ही पसंद है कड़ी पत्ता इसमें डालना। तो चलिए अब इसे मिक्स कर देते हैं। तो कितना सारा सब्जी है ना, सूजी डाला है, दही डाला है और सब्जी। तो ये बहुत ही Healthy Breakfast बन के आता है। तो बस इसे इस तरह से बहुत ही अच्छे से मिला लेते हैं। अब इसमें डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो इसे अच्छे से मिलाने के बाद पाँच से दस मिनट के लिए रख देते हैं ताकि अच्छे से सेट हो जाए। तो चलिए इसे भरावन रेडी कर लेते हैं। तो मैंने बॉयल आलू लिया है, तो इसे इस तरह से मैंने घिस लिया है। अगर आप फ्रेश बॉयल किया हुआ आलू ले रहे हैं तो गर्म है तो उसे हाथ से बहुत ही अच्छे से क्रश कर दीजिए, तो घिसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए, ये हमारा आलू जो है बहुत ही अच्छे से घिस के रेडी हो चुका है। तो अब इसमें डाल देते हैं ये घिसा हुआ गाजर, कटा हुआ ये प्याज। आपके पास धनिया पत्ता है तो ज़्यादा करके डालें, उससे टेस्ट अच्छा आता है। इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसमें डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसमें चाट मसाला है तो डालिए, नहीं है तो आमचूर पाउडर डालिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। अब इसे अच्छे से मिला लेना है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से मिल चुका है। इसमें धनिया पत्ता का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, अगर आपके पास है तो ज़रूर डालें। तो ये सब्जी वाला चटपटा आलू का मसाला बन के रेडी हो चुका है। हाथों को थोड़ा सा ग्रेस कर लीजिए ऑयल से और इस तरह से हाथों में लेके उसको एक लंबा लंबा सिलेंडर का शेप दे दीजिए। ये देखिए बहुत ही अच्छे से बन जाएगा।
तो ये जितने भी आलू हैं ना, सबका इस तरह से हम लंबा लंबा करके एक सिलेंडर शेप दे देते हैं। आप चाहें तो चपटा भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये सारे बनके हमारे तैयार हो चुके हैं, लग रहे हैं ना मज़ेदार। तो अब हमारा डो भी है, बहुत ही अच्छे से ये फूल चुका है, सूजी का डो जो है। तो अब लास्ट में इसमें हम डालेंगे ये फ्रूट सॉल्ट इनो, जो कि बाज़ार में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो इनो डालने के बाद एक से दो चम्मच इसमें पानी डाल देते हैं ताकि इसमें अच्छे से झाग बन जाए। तो ध्यान रहे, इनो डालने के बाद इसे ज़्यादा नहीं फेंटना है, बस इस तरह से इसे मिला लीजिए। तो ध्यान रहे, इनो डालने के बाद ना इसे फटाफट बनाना होता है, ज़्यादा देर ना करें। तो बस ये हमारा डो अच्छे से मिल चुका है। तो एक ऐसा बर्तन ले लेते हैं, आपके पास अगर कटोरी हो, जो भी हो, जो भी बर्तन हो, उसमें इस तरह से ऑयल लगा दीजिए ताकि आपका जो डो है वो चिपके नहीं। तो ये देखिए, हाथों से आप इस तरह से आराम से तेल लगा के अब इसमें क्या करना है, ये हमारा डो जो है एक लेयर नीचे से डाल देते हैं। बहुत ही डिलीशियस ये नाश्ता बन के आता है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो अब इसमें डाल देते हैं ये आलू का जो हमने अभी रोल बना के रखा हुआ है। तो ये देखिए जी, ये इस तरह से डाल देना है। लग रहा है ना बहुत ही मज़ेदार। तो आलू डालने के बाद ऊपर से इस तरह से डो डाल के इसको कवर कर देंगे। तो ये देखिए बहुत ही आराम से हो जाएगा। तो ये हमारा आलू कवर हो चुका है। तो अब इसे इस तरह से ऊपर से क्या करना है, थोड़ा सा अच्छा दिखने के लिए गाजर, शिमला मिर्च और थोड़ा सा प्याज छिड़क देंगे ताकि ये देखने में ना बहुत ही मज़ेदार लगे। तो चलिए अब आगे की प्रोसेस की ओर। तो मैं ये बना रही हूँ कढ़ाई में। कढ़ाई में पानी डाल दीजिए, स्टैंड डाल दीजिए और उसके ऊपर ये डो वाला बर्तन डाल रहे थे। तो बर्तन जो है ना बहुत ही ऊँचा हो जा रहा था, तो मैंने स्टैंड हटा के एक प्लेट डाल के इस तरह से ये डो वाला बर्तन डाल दिया है। अब इसे कवर कर देते हैं थाली से। 10 से 15 मिनट इसे लो मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। तब तक चलिए दूसरा रेसिपी बनाते हैं। तो सेम डो को मैं एक तवे पे बना रही हूँ, तो कोई भी तवा ले लीजिए, उसे इस तरह से एक एक करछुल करके आप डो डाल दीजिए। बहुत ही आराम से हो जाएगा, जैसे उत्तपम बनाते हैं ना। तो ये देखिए एक एक करछुल ही डालें, ज़्यादा नहीं, नहीं तो बड़ा हो जाएगा। और उसी आलू को ना मैंने चपटा करके बीच में डाल दिया है। तो ये देखिए सेम जो आलू मैंने स्टीम करने के लिए डाला है ना, उसी में जो आलू बच गया था मैंने इसे इस तरह से चपटा करके इसमें डाल दिया है और ऊपर से इस तरह से इसको कवर कर देना है। तो ये बहुत ही लाजवाब होता है, बच्चे तो खास करके लंच में, Tiffin में इसे बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और बहुत ही कम तेल में बन जाता है। तो बस इसे कवर कर देते हैं। पाँच मिनट के बाद ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये बन गया ना, और तेल भी बहुत ही कम लगाना और खाने में तो ये बहुत ही लाजवाब होता है। तो इसे थोड़ा सा क्या करना है, ऊपर से हल्का ऑयल लगा देती हूँ ये देखिए, ज़्यादा नहीं, बस हल्के हाथों से ऑयल लगा के मैंने सबको फिर से पलट दिया है। और इसे छलनी से क्या करें, थोड़ा सा दबा दीजिए, थोड़ा सा चपटा बना दीजिए। तो इस तरह से दबाने से ना आलू अच्छे से सेट हो जाता है। तो ये बहुत ही लाजवाब रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई करें। बच्चों के Tiffin के लिए तो बहुत ही सही है। इसे आप सुबह के नाश्ते में भी खा सकते हैं, शाम के नाश्ते स्नैक्स में भी दे सकते हैं। तो ये बहुत ही लाजवाब और बहुत ढेर सारा सब्जी वाला ये नाश्ता बन के रेडी हो जाएगा, थोड़ा चटपटा भी लगता है। तो ये देखिए जी, ये हमारा लाजवाब रेसिपी बन के तैयार हो चुका है। तो इधर हमारा जो है, हमने जो स्टीम वाला नाश्ता बनने के लिए दिया था ना, तो पंद्रह मिनट हो चुका है। तो अब देखिए ये हमारा बन के रेडी हो चुका है। अब इसमें एक छुरी की इस तरह से डाल के देखिए, जब चिपकेगा नहीं तो इसका मतलब कि ये हो चुका है, या आप कोई भी स्टिक डाल के देख सकते हैं। तो ये देखिए जब तक वो ठंडा होता है ना, इसे मैं निकाल के दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए ये बहुत ही मज़ेदार हमारा नाश्ता बन के रेडी हो चुका है। इसमें किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हाँ, अगर आपके पास नारियल की चटनी या मूंगफली की चटनी है तो उसके साथ खाइए, बहुत लाजवाब लगेगा। तो कट करके दिखा रही हूँ, ये देखिए आलू जो है कितना मज़ेदार लग रहा है ना अंदर से देखने में। तो ये नाश्ता बहुत ही लाजवाब है। तो इधर ये हमारा स्टीम सूजी का नाश्ता भी ठंडा हो चुका है। ये देखिए चारों तरफ से ये कॉर्नर छोड़ने लगा है। जब पूरी तरह ठंडा हो जाए ना तभी पलटिए, नहीं तो बीच में अगर आप पलटेंगे ना तो फिर वो टूट जाएंगे। तो ये देखिए ठंडा होने के बाद ये हमारा सूजी का लाजवाब नाश्ता बन के रेडी हो चुका है। तो इसे इस तरह से कट कर देते हैं। तो इस रेसिपी को भी आप बच्चों को बना के खिला सकते हैं, Tiffin में डाल सकते हैं। अगर आप वेट लॉस में हैं तो आप आलू स्किप करके इस तरह से सेम प्रोसेस में बना सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी नाश्ता बन के आता है। तो ये देखिए बिना तेल का बहुत ही लाजवाब ये रेसिपी बन के आया ना। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching.